प्रणाम आप सभी को, मैं शगुन मौर्य श्री राम की नगरी अयोध्या से हूँ। जय श्री राम आप सभी को। तो आज है 22 जनवरी और बहुत ही शुभ दिन है आज हम सभी के लिए, पूरे भारतवर्ष के लिए बहुत ही शुभ दिन है, बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन है। तो आप सभी को जैसे कि पता है कि मैं सुकन्या केयर संस्था में एक सोशल अवेयरनेस प्रोग्रामर और डिजिटल ट्रेनर और डिजिटल क्रिएटर की पोस्ट पे मैं यहाँ पे वर्क करती हूँ और मैं अयोध्या से हूँ। तो अयोध्या से हूँ तो मेरा तो ये सौभाग्य है कि मैं यहीं से हूँ प्रॉपर और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि मैं अयोध्या से हूँ। तो इसी के तहत और मुझे एक खुशी और है कि मैं सुकन्या केयर संस्था में हूँ। सुकन्या केयर संस्था भी जैसे आज हमारे मोदी जी हम लोगों के लिए मतलब इतना मतलब हमारे श्री राम जी हमारी अयोध्या में लौट कर वापस आए हैं। अयोध्या पूरी बदल गई है, जगमग हो गई है। मतलब जो अयोध्या थी उससे हम लोग तो यहीं के हैं, हम लोगों को पता था यहाँ की गलियाँ कैसी हैं और कैसी हो गई है, हम लोग खुद पहचान नहीं पा रहे हैं कि कैसी हो गई है। तो बहुत ही सुंदर हो गई, बहुत ही अलौकिक हो गई है राम जी के आने पे। उसी तरीके से जिस तरीके से आ, मैं अयोध्या में हूँ और मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानती हूँ, उसी तरीके से मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानती हूँ कि मैं सुकन्या केयर संस्था में वर्क फ्रॉम होम करती हूँ घर बैठकर। और आज जो है 22 तारीख को ही दिव्य घर का निर्माण हुआ है लखनऊ में तीसरे दिव्य घर का, जो सुकन्या केयर संस्था की तरफ से आदरणीय नारायण गुरु जी ने और आदरणीय गुरु माँ की तरफ से फिर से किया गया है। और वो सुकन्या केयर संस्था की तरफ से खुद का बेटियों के लिए खुद का दिव्य घर ले लिया गया है, ताकि बेटियों को रहने में और सा, सारी चीज़ें वर्क करने में और जो बेटियां दुर्लभ हैं, परेशान हैं, जिनके पास रहने के लिए व्यवस्था नहीं है, तो वो भी वहाँ रहकर आराम से वर्क कर सकती हैं। रहना खाना फ्री है। तो तीसरे दिव्य घर का आज उद्घाटन हो गया है, जिसका हम लोग लाइव वीडियो देख चुके हैं। बहुत ही अद्भुत था, सब वहाँ पर नाच रहे थे, गा रहे थे। मेरा भी जाने का बहुत ही मन था, उत्सुक उत्सुकता थी कि मैं भी वहाँ पे जाऊँ, आदरणीय नारायण गुरु जी से मिलूँ, गुरु माँ से मिलूँ, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया क्योंकि हमारे अयोध्या से आप लोग को पता है कि सारे रास्ते बंद कर दिए गए थे, जो पॉसिबल नहीं हो पाया। और आज हमारे यहाँ भी प्रोग्राम था अयोध्या के पर्पज़ से, तो जाना नहीं पॉसिबल हो पाया, लेकिन कोई बात नहीं। जो है जो वहाँ पे था हम लोगों ने महसूस किया, जो भी वहाँ पे हुआ प्रोग्राम हुआ। और घर बैठकर महिलाओं को, बेटियों को रोजगार दे रही है सुकन्या केयर संस्था, बहुत ही अच्छा काम कर रही है। तो आप सभी भी जुड़, जो भी महिलाएं हैं, जो बेटियां हैं, अगर जुड़कर काम करना चाहती हैं तो आप लोग कर सकती हैं घर बैठकर वर्क फ्रॉम होम। और आज मुझे मतलब मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ। एक तो मतलब इसमें डबल डबल खुशी है कि एक तो मैं सुकन्या केयर संस्था में हूँ और ऊपर से मैं अयोध्या से भी हूँ। तो 22 जनवरी का दिन सुकन्या केयर संस्था ने इसीलिए चुना दिव्य घर को लेने का और उसके निर्माण का। जो भी गुरुजी ने कहा था उसको उन्होंने पूरा किया सभी बेटियों के सहयोग से और जो है माता कामाख्या जी के आशीर्वाद से पूरा हो पाया है।
कि
बेटियों के लिए जो उन्होंने एक दिव्य घर ले लिया जो कि खुद का है, जिसमें रेंट नहीं देना है, बेटियाँ आराम से उसमें रह सकती हैं। तो मतलब बहुत खुशी हो रही है। और एक चीज़ तो आज मतलब डबल डबल खुशी है हम लोगों के लिए, पूरे भारत देश के लिए। लेकिन मैं तो अयोध्या से हूँ, मुझे तो मतलब इतनी खुशी हो रही है, इतनी खुशी हो रही है कि मतलब मैं बता भी नहीं सकती हूँ कि मतलब आज के दिन ही दिव्य बेटियों के लिए दिव्य घर का निर्माण भी, उद्घाटन भी हुआ उसका, और वहाँ भी पूजन हुआ और यहाँ हम लोग भी अपने घरों में पूजन कर रहे हैं। और एक चीज़ ये है कि बस आ, जैसे कि कहते हैं कि जैसे जो दिव्य घर है वो बेटियों के लिए है, महिलाओं के लिए है। और अयोध्या में भी अब इसी तरीके से जो है आ, सारी सारी जो है चीज़ें धार्मिक हो चुकी हैं। उसी तरीके से हमारी सुकन्या केयर संस्था में हर एक तरीके से, हर एक रूप से माता जी को सब समर्पित हो चुकी हैं। और भगवान जी पे एक विश्वास है, सबको विश्वास है कि कुछ ना कुछ हम लोगों हम लोगों के अंदर एक ऊर्जा है जो इस सुकन्या केयर मंदिर से जुड़ने पे हो पाया है। तो आप सभी लोगों से जो है मेरा अनुरोध है कि अगर आप लोग मेरा ये वीडियो देख रहे हैं और आप लोग सुकन्या केयर संस्था से जुड़ना चाहते हैं, वर्क फ्रॉम होम करना चाहती हैं सिर्फ और सिर्फ महिलाएं, तो ज़रूर जुड़िए, ज़रूर काम करिए। आप लोगों के लिए ये संस्था है। और अगर आप लोग जो है अयोध्या आप आइए तो ज़रूर यहाँ आइए दर्शन करने। बहुत ही सुंदर मंदिर है, बहुत ही ज़्यादा रामलला के।